प्रोजेक्ट का नाम है 5ire chain. इनके मैं ऑफिशियल ट्विटर के ऊपर हूँ। इनका testnet thunder बीटा लॉन्च हो चुका है 2023 की 13 तारीख को, दूसरे महीने की। सस्टेनेबल डिस्ट्रीब्यूटेड कंप्यूटर प्लेटफॉर्म है ये। यहाँ पर इनका testnet बीटा लाइव हो चुका है। उसके अलावा ये पार्टनरशिप्स किसके साथ कर चुके हैं, इनका आर्टिकल इनके जो लिखे जा चुके हैं याहू फाइनेंस के ऊपर, मार्केट कैप वॉच के ऊपर, आउटलुक के ऊपर, नैस्डैक वगैरह के ऊपर, यानी कि बड़ी बड़ी जो है मेजर वेबसाइट्स हैं उनके ऊपर इसके आर्टिकल्स ऑलरेडी हो चुके हैं। बिल्ड टू अर्न का ये एक प्रोजेक्ट है। उसके अलावा आप यहाँ पर आकर रीड आउट कर सकते हैं। इन्होंने कहा कि हम जो हैं एम रखते हैं ब्लॉकचेन सस्टेनेबल का, access for 1 billion plus peoples for 2030। ये इनका चार्ट बना हुआ है, आकर आप रीड आउट कर सकते हैं। उसके अलावा फॉर्च्यून 100, सोशल मीडिया एंटरप्रेन्योर और यूनिवर्सिटीज़ वगैरह ब्रेक। और यहाँ पर आकर और पार्टनर में देखें तो पार्टनर्स भी चेक कर सकते हैं। टेक्नोलॉजी पार्टनर्स के अंदर लूनर क्रिस्ट जो कि एक बहुत बड़ा नाम है। प्रोजेक्ट के अंदर जान है, इसको लाजमी ज्वाइन करना है। ज्वाइन करने के लिए आपको ये 3 लिंक मिलेंगे, 1 2 3। तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में, व्हाट्सएप और टेलीग्राम के ऊपर मिल जाएंगे। यहाँ पर आकर आपने कनेक्ट वॉलेट के ऊपर क्लिक करने के बाद आपने यहाँ से कोई भी वॉलेट कनेक्ट कर लेना है। मैं बिटकीप या फिर आप ट्रस्ट वॉलेट कोई भी आप यूज़ कर सकते हैं। कनेक्ट कर लेंगे तो आपको वेरीफाई अकाउंट का कहेगा। यहाँ पर कंटिन्यू की बटन की ऑप्शन नज़र आएगी तो ठीक है, नहीं तो आप ट्रस्ट वॉलेट के ऊपर ये आपको साइन इन का सेक्शन नज़र आएगा, आपने इसको साइन इन करना। अपनी वेबसाइट के ऊपर आता हूँ, आप देखें मेरी वेबसाइट यहाँ पर वेरीफाई हो चुकी है और यहाँ पर वो मुझे कह रहा है कि आप अपनी पिक्चर वगैरह सेलेक्ट कर लें और यूज़र नेम आप अपना सेलेक्ट कर लें। तो आप यूज़र नेम कोई भी रख सकते हैं। तो अभी के लिए मैंने बस यूज़र नेम यही रहने दिया है। इसके बाद मैं नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करूँगा। ट्विटर के ऊपर आने के बाद आपने ऑथोराइज ऐप के ऊपर क्लिक कर देना है, आपका ट्विटर भी ऑथोराइज हो जाएगा। क्लेम आप कर लेंगे तो आपने थंडर बीटा के ऊपर अगेन आना है। Then आपका फर्स्ट स्टेप अगेन होगा क्रिएट 5ire वॉलेट। तो आपने क्रिएट 5ire वॉलेट के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का लिंक आएगा, आपने लिंक के ऊपर क्लिक करना है। लिंक के ऊपर आने के बाद आपको यहाँ पर 5ire वॉलेट Extension मिलेगी। यहाँ पर अगर आप थोड़ा स्क्रॉल करेंगे, ये देखें स्टेप 1 पर 5ire एक्सप्लोरर डैशबोर्ड है, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। आप इस पेज के ऊपर आ जाएंगे। ये दूसरा लिंक है, मैं आपको दे भी दूंगा। तो आपने यहाँ पर ये 5ire वॉलेट Extension here के ऊपर क्लिक करना है। Then आपकी एक्सटेंशन डाउनलोड होने लग जाएगी। अब डिटेल्स के ऊपर जाकर या 3 डॉट्स के ऊपर जाकर आप डाउनलोड्स के बटन में चल जाएं और यहाँ पर आपकी एक्सटेंशन डाउनलोड हो रही है। आपकी एक्सटेंशन डाउनलोड हो जाएगी। उसके बाद आपने आ जाना है यहाँ से बैक और यहाँ पर मिसिस ब्राउजर में ऊपर एक्सटेंशन का बटन है, इसके ऊपर क्लिक करना। ये एक्सटेंशन का बटन नजर आएगा, इसके ऊपर क्लिक कर देना। उसके बाद यहाँ पर आपको डेवलपर मोड ऑप्शन नजर आएगा, इसको ऑन करना। Then आपके यहाँ पर जिप का ऑप्शन नजर आएगा, ठीक है, यहाँ पर डॉट जिप, इसको अलाउ करके अलाउ अलाउ देकर जो है ना यहाँ पर आपने प्रोफाइल को अपलोड करना है। प्रोफाइल को कैसे अपलोड करना है, फाइल के ऊपर क्लिक करना। फाइल के ऊपर क्लिक करने के बाद आपने यहाँ से आ जाना है डाउनलोड्स के अंदर। डाउनलोड्स में आपको यहाँ पर मिल जाएगा 5ire वॉलेट Extension. तो आपने इस एक्सटेंशन को यहाँ पर अपलोड कर देना है। जैसे ही आप एक्सटेंशन को अपलोड कर देंगे तो आपके यहाँ पर 5ire chain वॉलेट की एक्सटेंशन ऐड हो जाएगी, जैसा कि यहाँ पर मिसिस की है, बिट्स की है और मेटामास्क की है, ठीक है। तो ये 5ire chain की हमारी होगी। आपने 5ire chain वॉलेट के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आकर आपने एक वॉलेट को क्रिएट करना है। तो क्रिएट अ वॉलेट के ऊपर क्लिक करके यहाँ पर कोई भी यूजर नेम रख देता हूँ, ठीक है। जल्दी जल्दी में मैं आपको करके दिखा रहा हूँ। क्रिएट करना, कंटिन्यू के ऊपर आपने क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आकर आपने 12 लफ्ज़ का एक पासवर्ड सेट करना है और दोनों दफ़ा उसको कंफर्म करके कंटिन्यू। दो वॉलेट क्रिएट करने के बाद आपने यहाँ पर आना है अपने मेन वॉलेट के QR code में और यहाँ से आपने एड्रेस को कॉपी करना है। Then आपने इसको क्रॉस कर देना है, लेकिन आपको क्रू के अंदर चल देना है, ठीक है। क्रू में जाने के बाद आप देख सकते हैं थंडर बीटा का मैंने कहा था कि आपने testnet ही ज्वाइन करना है हमने अभी, तो क्लेम फोसेट कॉइन का ऑप्शन है। अब आप क्लेम फोसेट कॉइन के ऊपर क्लिक कर दें और यहाँ पर वो कह रहा है सबमिशन URL। अब आपने सबमिशन URL कैसे देना है, अभी तो हमने फोसेट भी क्लेम करनी है, तो इसके लिए आपको एक लिंक दूंगा, वो आप दूसरे ब्राउज़र में ओपन कर लेना। यहाँ पर 3 लाइन्स के ऊपर आपने क्लिक करना है। यहाँ पर आप फोसेट का सेक्शन नज़र आ रहा है, इसके ऊपर क्लिक करें। यहाँ पर जाकर आपने उस एड्रेस को पेस्ट कर देना है और पेस्ट करने के बाद आपने यहाँ पर लिखना है 5, क्योंकि उन्होंने कहा हुआ है कि आप 5 से ज़्यादा नहीं कर सकते। तो यहाँ पर आपने 5 लिखकर इसको सेंड के ऊपर क्लिक करना है। मेरे नहीं आएंगे क्योंकि मैंने एक ट्रांजैक्शन कर ली हुई है। तो अब मैं कैसे अपनी ट्रांजैक्शन को फाइंड आउट करूँगा, तो यहाँ पर जैसे ही आप ट्रांजैक्शन कर लेंगे ना, तो आपको यहाँ पर TX ID show हो जाएगी, TX hash ID जो होती है ना वो शो हो जाएगी, लेकिन मेरे नहीं हो रही। तो मैंने क्योंकि 2 घंटे पहले कर दी थी ट्रांजैक्शन, मैं आऊँगा सर्च बार में, वही अपना एड्रेस पेस्ट करूँगा, ठीक है। एड्रेस पेस्ट करने के बाद मैं ये जो ये क्या नाम है सर्च बार होती है ना, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। तो यहाँ पर मेरी TX hash ID आ गई है, आप देख सकते हैं यहाँ पर ये मैंने 5 कॉइन ही लिए थे अपने 2 घंटे पहले। तो ये TX hash ID के ऊपर आपने क्लिक करना है, आपने ये TX hash ID को कॉपी करना है और कॉपी करने के बाद अगेन आपने TX hash ID को सर्च बार में सर्च कर देना है, ठीक है। और इसको आपने ऐसे करके सर्च करना है। अब जब आप TX hash ID को सर्च बार में सर्च कर लेंगे, उसके बाद आपने ये जो ऊपर URL है ना, इसको आपने कॉपी करना है और कॉपी करने के बाद आपने आ जाना है यहाँ पर सबमिशन URL में, आपने उस URL को पेस्ट करना है और then आपने क्लेम रिवार्ड के ऊपर क्लिक कर देना है। हमारा एक क्वेस्ट का टास्क हो गया, जैसा कि आप देख सकते हैं क्वेस्ट क्लेम्ड। सेकंड टास्क है सेंड 5ire coins. अब 5ire coins हमने सेंड करनी है, आपने इसके ऊपर क्लिक कर देना है। उतनी देर के लिए आपने आ जाना है अपने 5ire wallet में, क्योंकि हम 5ire wallet से ही सेंड करेंगे। आपने सेंड करने हैं अपने दूसरे अकाउंट में, तो यहाँ से आपने अपना दूसरा अकाउंट ओपन करना है। दूसरा वॉलेट ओपन करने के बाद आपने यहाँ से उसका एड्रेस कॉपी करना है सिंपल, यानी कि एक वॉलेट का एड्रेस कॉपी करना है और अपने मेन वॉलेट से अपने सेकेंडरी वॉलेट के अंदर भेज देने हैं। मैं अपने मेन वॉलेट में आ गया हूँ, यहाँ पर देख सकते हैं मेरे पास नेटिव में 5 कॉइन्स हैं ऑलरेडी और यहाँ पर मैं अपने सेकेंडरी वॉलेट का एड्रेस डालूंगा, ठीक है। और यहाँ पर मैं अमाउंट के अंदर लिखूंगा 1 5ire coin, क्योंकि हमारे पास हैं ही 5, तो हम 1 करेंगे। आपने ट्रांसफ़र के ऊपर क्लिक करना है, आपके 5ire chain coins transfer हो गए हैं। आपने ट्रांजैक्शन आईडी को कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद आपने सेम वही तरीका करना है, अपने वही वेबसाइट के ऊपर आ जाना है और सर्च बार में आपने आकर इसको पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद आपने सर्च करना है। आप जब इसको सर्च के ऊपर क्लिक कर देंगे तो आपने देख लेना यहाँ पर D54, ठीक है, यानी कि D5 नहीं, आपकी जो भी ट्रांजैक्शन होगी उसका एंड वाला लफ्ज़ देख लेना। Then आप ऊपर क्लिक करना, क्लिक करने के बाद आप ये पेंसिल पर क्लिक करोगे तो ये देखो D5 ही है। आपने इस एड्रेस को कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद आपने आ जाना है मिसिस ब्राउज़र में, लेकिन आपने अब क्वेस्ट में चल जाना है अपने, ठीक है, क्योंकि हमने क्वेस्ट में इस एड्रेस को पेस्ट करना है।
क्वेस्ट में आने के बाद सबमिशन URL में आपने उसी एड्रेस को पेस्ट कर देना है। तो यहाँ पर मैं आता हूँ, यहाँ पर आने के बाद मैंने एड्रेस को पेस्ट किया, then मैंने क्लेम रिवार्ड के ऊपर क्लिक कर दिया। क्वेस्ट क्लेम्ड हो चुका है सेकंड वाले का भी। देखें फर्स्ट भी हो गया, सेकंड भी हो गया, थर्ड वाला अब हम करेंगे। थर्ड है receive fire coin. Receive fire coin के लिए आपने इसके ऊपर क्लिक करके बैक अपने वॉलेट के अंदर चल जाना है, 5ire chain के वॉलेट में आ जाना है। वॉलेट में आने के बाद आपने अपना यहाँ से एड्रेस को कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद आपने फिर my account में जाकर अपने सेकेंडरी वॉलेट पर चल जाना है, क्योंकि अब हम सेकेंडरी से अपने मेन में करेंगे। तो यहाँ पर हम 1 लिखेंगे, सॉरी यहाँ पर हम एड्रेस डालेंगे और यहाँ पर हम लिख देंगे आया 1। अब जब यहाँ पर मैंने 1 लिख दिया तो यहाँ पर वो कह रहा है इनसफिशिएंट बैलेंस, क्योंकि फ़ीस भी लगती है समथिंग। तो यहाँ पर मैं कर देता हूँ 0.5, ठीक है। अब मैंने यहाँ पर 0.5 लिखा, ट्रांसफ़र का बटन नज़र आ रहा है आपको, ठीक है। आपने ट्रांसफ़र पर क्लिक करना है। ट्रांसफ़र पर क्लिक करेंगे, सेम वही आईडी होगी, आपने इस आईडी को कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद आपने अगेन उसी वेबसाइट पर चल जाना है। इस वेबसाइट पर आने के बाद आपने एड्रेस को कॉपी करना है, सर्च बार के ऊपर आपने क्लिक करना है। सर्च बार के ऊपर आप क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपने देख लेना है 2C है, ऊपर आपने सर्च बार पर क्लिक करना है, पेंसिल पर क्लिक करके देख लें 2C ही है। आपने इसको कॉपी कर लेना है और कॉपी कर कर आपने आ जाना है यहाँ पर, लेकिन आपने वॉलेट में नहीं रहना, आपने जाना है अपने क्वेस्ट में। क्वेस्ट में जाने के बाद ये रिसीव 5ire chain वाला है। अब देखिए मैंने अपने सेकेंडरी वॉलेट से अपने मेन में कर ली है, तो ये जो है हमने यहाँ पर एड्रेस डाला और then claim के ऊपर क्लिक कर दिया। क्लेम्ड हो चुका है, यानी कि हमारे 3 टास्क हो गए, फर्स्ट भी हो गया, सेकंड भी, थर्ड भी। अब हम फोर्थ करेंगे, swap from native chain to EVM chain, ठीक है। इसके ऊपर क्लिक कर देना, आपने आए ना अपने वॉलेट में। 5ire chain की Extension में आने के बाद आपने अपने मेन वॉलेट में आ जाना है, यानी कि जैसा कि आप सेकेंडरी वॉलेट से मेन में ट्रांसफ़र होंगे। अब हमने करना था स्वैप, ठीक है। तो आपने ये ट्रांसफ़र का बटन था, हमने ट्रांसफ़र 2 दफ़ा कर ली है। अब आपने स्वैप के ऊपर आना है। यहाँ पर देखें नेटिव है, यहाँ पर है EVM। हमने नेटिव से EVM में ट्रांसफ़र करना है। कितना करेंगे, यहाँ पर हम लिखेंगे 1। 1 लिखने के बाद आपको यहाँ पर स्वैप का बटन नज़र आएगा, आपने इसके ऊपर क्लिक करना है। स्वैप करने के बाद आपने इसका ले लेना है स्क्रीनशॉट। आप जैसे ही इसका स्क्रीनशॉट ले लेंगे उसके बाद आपने चल जाना है क्रू के अंदर। क्रू में जाने के बाद यहाँ पर आप देख रहे हैं swap from native to EVM में वो स्क्रीनशॉट ही मांग रहा है, तो आपने इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आप जैसे ही स्क्रीनशॉट को अपलोड कर देंगे उसके बाद आपने क्लेम रिवार्ड के ऊपर क्लिक कर देना है। हमारा एक और क्वेस्ट क्लेम्ड हो चुका है जो कि हमारा था EVM के अंदर। तो अब जो है हमारा यहाँ पर रह गया है EVM to native, यानी कि अब हमने स्वैप करना है EVM to native. पहले हमने नेटिव टू EVM किया है। अब आपने अगेन आ जाना है अपने 5ire chain की Extension में, यहाँ पर आकर इसको क्लोज़ कर दें। यहाँ पर पहले नेटिव था ना, तो अब हमने करना है EVM to native. आपने इसके ऊपर क्लिक कर देना सिंपल। अब देखिए यहाँ पर EVM हो गया, यहाँ पर नेटिव हो गया। यहाँ पर आपने फिर वही सेम फंडा, आपने 1 यहाँ पर लिखना है और 1 लिखने के बाद यहाँ पर वो कह रहा है इनसफिशिएंट बैलेंस, क्योंकि EVM में हमारे पास 1 ही है टोटल, तो गैस फीस भी लगती है। तो यहाँ पर हम कर देते हैं 0.7, ठीक है।
तो 0.7 करने के बाद मैं इसको करता हूँ यहाँ से बैक। देखें स्वैप का बटन आ गया, आपने स्वैप के ऊपर क्लिक करना है। स्वैप के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये देखें स्वैप की ट्रांजैक्शन एक और हमारी कंप्लीट हो गई है। आपने इसका भी स्क्रीनशॉट ले लेना है। आपने स्क्रीनशॉट लेने के बाद अगेन वही क्रू की वेबसाइट पर आना है। क्रू की वेबसाइट पर आने के बाद यहाँ पर आपने पिक्चर अपलोड कर देनी है। EVM to native वाला अपना स्क्रीनशॉट डालकर क्लेम रिवार्ड के ऊपर क्लिक कर दिया। अब आप देखें मेरे सारे क्वेस्ट क्लेम हो चुके हैं तकरीबन। अब लास्ट वाला हमने करना है, लेकिन लास्ट वाले से पहले आप ये सारे टास्क पहले खुद कर लें। Then आपने इसके ऊपर क्लिक कर देना। टास्क है ये, आपको लिंक मिलेगा, आपने इस लिंक के ऊपर क्लिक करना है। आप इस तरह की वेबसाइट के ऊपर आ जाएंगे। यहाँ पर आने के बाद आपने 3 लाइन्स के ऊपर क्लिक करना है, 5ire EVM chain के ऊपर क्लिक कर देना है। आप इस वेबसाइट के ऊपर आ जाएंगे। आप यहाँ पर फर्स्ट स्टेप करेंगे 5ire IDE platform. आप जैसे ही इस वेबसाइट के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये वाली वेबसाइट ओपन हो जाएगी। लेकिन अगर आपको ये वाली वेबसाइट ओपन नहीं हो रही तो आपको मैं एक और वेबसाइट प्रोवाइड कर दूंगा जो कि remix.eth.org के नाम से। डिप्लॉय स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए स्टेप 1 है, आप इस वेबसाइट के ऊपर जाकर कर सकते हैं 5ire IDE platform, लेकिन मैं आपको दूसरी प्रोवाइड कर रहा हूँ, ये भी कर दूंगा, आप देख लेना, दोनों पे सेम प्रोसेस है। ये नीचे उन्होंने सारा बताया भी हुआ है कैसे करना है, ठीक है। आपने अब आना है, मैं आपको सारा खुद करके दिखाऊंगा, मैं आपको पढ़ के नहीं बता रहा। आप इस वेबसाइट पर आएंगे, इस वेबसाइट पर आने के बाद ये ऊपर आपको एक बटन नज़र आ रहा है, ये वाला, ठीक है। आपने इसके ऊपर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आकर आपने लिखना है fire.sol, ठीक है। यहाँ पर आपने क्या लिखना है, fire.sol। तो इसको लिखकर आपने यहाँ से ये बटन जो होता है ना रन कर देना है। आप जैसे ही रन करेंगे आपके सामने इस तरह का पेज आ जाएगा। अब आपने यहाँ पर एक कोड इंसर्ट करना है। कैसे करना है, आपने उसी वेबसाइट के ऊपर आना है और यहाँ पर हमारा फर्स्ट स्टेप हो गया, यहाँ पर क्लिक करना। सेकंड स्टेप हो गया, हमने यहाँ पर fire.sol लिखा, ठीक है। अब थर्ड स्टेप है, ये जो कोड है ना हमारा, ठीक है, ये हमारा होगा कॉपी। कैसे होगा, यहाँ पर आपने एक दफ़ा ऐसे करके घुमाना है इसको और एंड पे चल जाना है, फिर आपने यहाँ पे वापस आना है। तो यहाँ पर ना ये कोड कॉपी का ऑप्शन नज़र आ जाएगा आपको। ये देखें, ये आगे कॉपी का, आपने इसके ऊपर कॉपी कर लेना है। अब कॉपीड हो गया, आपने यहाँ से अगेन उसी वेबसाइट के ऊपर चल जाना है, रीमिक्स वाली पर, इस कोड को इंसर्ट करना है। ये देखें ऊपर आ गया ऑप्शन, यहाँ पर आपने इस कोड को ऐसे करके बस पेस्ट कर दे। कोड आपका यहाँ पर पेस्ट हो चुका है। और जब आप पेस्ट कर देते हैं तो थोड़ी देर के लिए इस ऐप के ऊपर आपका ग्लिच होता है, क्योंकि आप मोबाइल के ऊपर यूज़ कर रहे हैं और ये कोडिंग है। रिफ्रेश करके जब आप इस पेज के ऊपर आएंगे, आपने fire.sol के ऊपर क्लिक कर देना है, आपका यहाँ पर ये आर्टिकल लिखा आ जाएगा। अब ये आर्टिकल तो आपका यहाँ पर लिखा आ रहा है, लेकिन आपने इसको यहाँ से कर लेना है डेस्कटॉप साइट के ऊपर। आप fire.sol के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका कोड शो होगा, लेकिन अभी हमें कोड से कुछ लेना देना नहीं है। अब हमने यहाँ पर कंपाइलिंग करनी है, तो कंपाइलिंग के लिए मैं आपको थोड़ा जूम करके ये जो मैग्नीफाइंग ग्लास है ना, यानी कि सर्च बार के नीचे जो है ना कंपाइल का बटन है, आपने इसके ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का आ जाएगा सेक्शन। तो यहाँ पर आने के बाद आपने कंपाइल fire.sol के ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पर हमारे टिक लगा आ गया ग्रीन कलर का, इसका मतलब है हमारा कोड बिल्कुल ठीक है। उसके बाद आपने कंपाइल के नीचे वाले बटन के ऊपर क्लिक कर देना है। अब नीचे वाले बटन के ऊपर आप जब क्लिक कर देंगे ना, तो यहाँ पर आपने डिप्लॉय करना है, लेकिन डिप्लॉय से पहले आपने एक टास्क करना है। 5ire wallet में आने के बाद आपने यहाँ पर सेटिंग के ऊपर क्लिक करना है, यहाँ पे मैनेज वॉलेट के ऊपर क्लिक करना है। ये आपका एड्रेस है EVM का, लेकिन हमने प्राइवेट की निकालनी है, तो एक्सपोर्ट प्राइवेट की के ऊपर क्लिक करना, पासवर्ड लगाना। पासवर्ड लगाने के बाद अपनी की को कॉपी करके मेटामास्क में आ जाना है। यहाँ पर प्रोफाइल के ऊपर क्लिक करना है, मेटामास्क की इंपोर्ट अकाउंट के ऊपर आपने क्लिक करना है। यहाँ पर प्राइवेट की का कह रहा है, आपने वो प्राइवेट की यहाँ पर पेस्ट करनी है। Then आपने इंपोर्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। ये देखिए वॉलेट एड्रेस है एंड पर 50, ठीक है। तो 50 ही आपका EVM का यहाँ पर एड्रेस होगा। तो यहाँ पर मैं आता हूँ EVM chain balance आप देख सकते हैं 0.29, लेकिन आप QR code के ऊपर सिलेक्ट करें और यहाँ पर देखें 50, तो इसका मतलब है हमारा ये वॉलेट अपना मेटामास्क के अंदर ऐड हो गया है। अब आपने क्या करना है, उसी वेबसाइट के ऊपर आने जाने के बाद ऊपर है रिमिक्स VM मर्ज, आपने यहाँ से इसको हटा लेना है और यहाँ से हटाने के बाद इसको कर देना है इंजेक्टेड प्रोवाइडर मेटामास्क। मेटामास्क के ऊपर पॉपअप आएगा, आप इसको उसी एड्रेस से कनेक्ट करेंगे जो हमने 5ire chain के अंदर से इंपोर्ट किया था इसके अंदर, ठीक है। तो आपने ये वाला मैंने सेलेक्ट कर लिया, आपने भी 5ire chain वाला ही करना है। उसके बाद नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है, कनेक्ट के ऊपर क्लिक करना है। जब आप कनेक्ट के ऊपर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर देखें मेरे पास इस टाइम है 0 ईथर, यहाँ पर लिखा आ रहा है 0 ईथ है अकाउंट के अंदर। इस ईथ हमने कैसे लेनी है, यहाँ पर ये कॉपी का बटन आपको नजर आ रहा है, ऊपर कॉपीड भी लिखा हुआ है, आपने यहाँ पर इसके ऊपर क्लिक करना है और आपको एक वेबसाइट का लिंक दे दूंगा गोयली फॉसेट का। इसका हर वीडियो के अंदर भी मैंने डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक डाला होता है। तो यहाँ पर आकर आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे, ठीक है। Then आप I am not a report, जैसे ही आपका हो जाएगा आपने सेंड मी ईथ के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप गोयली ईथ सेंड कर देंगे उसके बाद आपने चल जाना है अपने मेटामास्क में। मेटामास्क में जाने के बाद ये ऊपर मेन नेट है, आपने मेन नेट से हटाकर इसको गोयली ईथ में ओपन कर लेना है। अब गोयली ईथ है ये गोयली टेस्ट नेटवर्क, ठीक है। अगर ये नहीं ऑन होगा यहाँ पर क्लिक करना, यहाँ पर ऑन ऑफ का बटन होगा और यहाँ पर जाकर आप टेस्ट नेट को ऑन कर सकते हो, ठीक है। तो ये हमारा गोयली ईथ हो गया और यहाँ पर देखें मेरे पास 0.1 गोयली भी है। अब हम चलेंगे अगेन रिमिक्स वाली वेबसाइट पर। मेटामास्क में गोयली को ऐड करने के बाद और यहाँ पर इंजेक्टेड करने के बाद आपको देखें 0.1 इथीरियम शो हो रहा है, जो कि मेरा गोयली के अंदर शो हो रहा है। उसके बाद आपको यहाँ पर डिप्लॉय का बटन नज़र आ रहा है, आपने डिप्लॉय के ऊपर क्लिक कर देना है। ये ऑटो रीडायरेक्ट आपको कर देगा यहाँ पर, ठीक है। अब यहाँ पर आपको एक पॉपअप आ जाएगा, को इस तरह का पॉपअप आएगा तो यहाँ पर फीस बहुत ज़्यादा मांग रहा है 0.9, तो हमारे पास है ही 0.1, यानी कि 0.1 ज़्यादा है। तो इसको हमने एडजस्ट करना है। साइड सजेस्ट के ऊपर आपने क्लिक करना है, यहाँ से आपने 30 सेकेंड के ऊपर क्लिक कर देना है, ठीक है। अब हमारी गैस फीस हो गई है लो, जल्दी से आपने इसको कंफर्म कर देना है। Then again आपने इसको कंफर्म के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद हमारी कंफर्मेशन हो गई है, यानी कि हमारी ट्रांजैक्शन हो गई है। अब आपने मेटामास्क में जाना है, ओपन कर लेंगे तो यहाँ पर एसेट का बटन है, यहाँ पर एक्टिविटी का, ये देखेंगे कॉन्ट्रैक्ट डिप्लॉयमेंट का बटन नज़र आ गया आपको, यानी कि ट्रांजैक्शन नज़र आ गई है। आपने इसके ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप ये देखें व्यू ऑन ब्लॉक एक्सप्लोरर के ऊपर क्लिक करना है, क्योंकि हमने यहाँ से अपनी ट्रांजैक्शन आईडी कॉपी करनी है। व्यू एक्सप्लोरर पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये ट्रांजैक्शन हैश आ जाएगी। देखें एंड पर है D9, आप इसको भी कॉपी कर लें, लेकिन आप ऊपर देख लें एंड पर D9 आ रहा है, तो ये देखेंगे D9 आ रहा है। आपने इसी को कॉपी करना होता है, नीचे वाली को नहीं आपने कॉपी करना, ठीक है। इसको कॉपी करने के बाद आपने आ जाना है फर्स्ट क्रू वाली के ऊपर, क्योंकि अब ये कॉन्ट्रैक्ट एड्रेस हमारा लास्ट डिप्लॉय स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट पर इसको हमने ऑलरेडी ओपन किया हुआ था।
लास्ट वाले स्टेप के ऊपर हम
यहाँ पर आकर आपने वो जो URL copy किया है उसको यहाँ पर पेस्ट करना है। पेस्ट आपने वही वाला URL करना है, क्योंकि यहाँ पर आपको दूसरे भी शो हो सकते हैं। क्लेम रिवार्ड के ऊपर आपने क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप देख लें क्वेस्ट क्लेम्ड हो गया है और हमारे सारे टास्क जो हैं थंडर बीटा testnet के क्लेम्ड हो गए हैं। इसके अलावा आकर आप गेटिंग स्टार्टेड की बिल्ड टू अर्न के ऊपर आप क्लिक करके कर सकते हैं। देखें सारों के ऊपर जो है ना अब बंद हो गए हैं, पहले वाइट वाइट शो हो रहा था, अब ग्रे ग्रे। तो ये कुछ इस तरह से आपने सारे टास्क करने हैं। और इसके अलावा आप जो है सोशल मीडिया के इनके टास्क करके कर सकते हैं, लेकिन मेन पर्पज़ होता है testnet का, तो हमने testnet ज्वाइन कर लिया है। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो यार वीडियो के ऊपर बहुत ज़्यादा मेहनत हुई है, आपको 5-10 मिनट लग जाएंगे, लेकिन उसके बाद आप 2 मिनट के अंदर ये टास्क कर लिया करोगे एवरी वीक। Crypto Franchise को सब्सक्राइब करें, 1000 सब्सक्राइबर्स करें आज।